सब्सक्राइब कीजिए Mechanic Gyan Channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट मैकेनिकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, क्या आपने कभी JCB 3DX का KPC swing cylinder seal kit change किया है? अगर किया है तो ठीक है दोस्तों, अगर नहीं किया है तो इस वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा, आप भी सील चेंज करना सीख जाओगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि खरखाटे और मेरा YouTube channel mechanic gyan में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, बैको लोडर से स्विंग सिलेंडर को ओपन करके बाहर लेके आ गया है। अब दोस्तों हम इसे रिमूव कर लेते हैं और सारा सील किट वगैरह निकाल लेते हैं। उसके बाद में दोस्तों हम इसको फिटिंग करती हुई आपको दिखाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले बता दूं, इस जेसीबी का हमने पूरा का पूरा ट्यूब मतलब पूरा एक्सल असेंबल को हमने बाहर निकाला है। और दोस्तों अगर आप इसका वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। पूरा असेंबल हम एक कम्प्लीटली वीडियो बनाएंगे जिसमें हब से लेके क्राउन गियर तक के सेटिंग का सब कुछ हम बताएंगे। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और देख सकते हैं, ये है स्विंग सिलेंडर का रॉड और ये है पिस्टन और ये है हेड एंड कवर और सील किट, ठीक है। अब इसके बाद में जो है ट्यूब को तो हम आपको बता ही देंगे। तो चलिए हम सील को चेंज करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें मेन सील डालना होगा, जो कि हेड एंड कवर देख सकते हैं इस टाइप से दिखता है अंदर से और ऊपर साइड से इस प्रकार से दिखता है। देख सकते हैं इस हेड एंड कवर में दो पिन लगने के लिए जगह होता है, जो कि आप जब जेसीबी में फिट करोगे तो इसमें क्या है, दोनों जो पिन का जगह है उसमें जो प्लेट आके फिट हो जाएगा और उसको फिक्स कर देता है, ठीक है। तो चलिए देख सकते हैं ये है मेन सील। इस मेन सील के अंदर और एक ओरिंग रहता है, ठीक है। तो जब भी आप मेन सील फिट करो दोस्तों तो बहुत ही हिसाब से फिट करना है, ये बिल्कुल भी नहीं कटना चाहिए, क्योंकि हेड ऑन कवर का मेन सील यही होता है और पिस्टन का मेन सील कौन सा होता है वो भी हम आपको आगे बताएंगे। बट देख सकते हैं सील एकदम आसानी से बैठ चुका है। और उसके बाद दोस्तों हमें सपोर्ट रिंग बिठाना है। तो सपोर्ट रिंग क्या है, जो मेन सील होता है उसके जस्ट पीछे में उसके सपोर्ट के लिए लगता है, मेन सील होता है वो अपनी जगह पे टाइट हो जाए, ठीक है। उसके बाद में ये आ गया डस्ट सील। उसके बाद दोस्तों हमें डस्ट सील फिटिंग करना है। और इसका जो डस्ट सील होता है ना दोस्तों, ये बाहर से जो है ना लोहे की कॉलर से बनी होती है, तो ये थोड़ा हार्ड होता है, ठीक है। अब इसको आप इस प्रकार से आप हेड एंड कवर में फिटिंग कर सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों हमें देख सकते हैं इसके ऊपर एक रिंग लॉक का गाला दिया हुआ है, तो आपको रिंग लॉक को फिटिंग कर देना इस प्रकार से, ठीक है। तो देख सकते हैं हमने ऊपर साइड से सारा कंप्लीट कर लिया है।
अब जो ये हेड एंड कवर है उसके अंदर साइड में एक ओ-रिंग फिटिंग करना है और उसके ऊपर ओ-रिंग को एक सपोर्ट रिंग लगता है, वो सपोर्ट रिंग भी हमें फिट करना है। तो देख सकते हैं हमने ओ-रिंग फिट कर दिया है और ये रहा सपोर्ट रिंग। तो चलिए हम इसको भी फिटिंग कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद में जो है हमारा जो हेड एंड कवर है ये हो गया है कंप्लीट सील डाल करके। अब उसके बाद में चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तो चलिए हम हेड एंड कवर को साइड में रख देते हैं और चलते हैं। ये है पिस्टन रॉड और इस पिस्टन रॉड के अंदर हमें इस हेड एंड कवर को फिटिंग करना है। उससे पहले आप सील जिस जगह पे हमने फिटिंग किया है उस पर ऑयल लगा लें, हाइड्रोलिक ऑयल या हल्का ग्रीस लगा लें और उसके बाद में आप हेड एंड कवर को पिस्टन रॉड में फिटिंग कर दें इस प्रकार से, ठीक है। तो आप इसके बाद में घुमा लें और घुमाने के बाद में हल्का सा आप दबा दें। तो देख सकते हैं कितनी आसानी से हमारा head and cover piston rod में फिटिंग हो चुका है। चलिए अब उसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं और पिस्टन का हम सील फिटिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों काफ़ी सारे लोग जो हैं पिस्टन फिटिंग में ही कंफ्यूजन होता है। जो पिस्टन का जो चेकनट है, पिस्टन और चेकनट एक ही साथ में है, जब इसे फिट करते हैं तभी कंफ्यूजन होता है। जो कंफ्यूजन क्या है हम आगे बताएंगे। तो उससे पहले दोस्तों अपने को जो पिस्टन रॉड है उसमें एक ओ-रिंग और उसके बाद में एक सपोर्ट रिंग, ये दोनों हमको फिट कर लेना है, ठीक है। इस प्रकार से आप देख सकते हो, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों हमें थ्रेड के ऊपर ऑयल या हल्का सा ग्रीस लगा देना है लुब्रिकेशन के लिए। और उसके बाद देख सकते हैं दोस्तों ये है पिस्टन के अंदर में बैठने वाला लॉक, जो कि आपको इस प्रकार से आपको अंदर डाल देना है, ठीक है। इसी में ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, लोग कैसे फिट करते हैं, जब खोलते समय कैसा खोलते हैं, तो ये सब चीज़ें जो है ना आप लोगों को ध्यान रखना होगा। तो जैसा कि हमने उस पिस्टन के अंदर में वो सेंटर लॉक को डाला है ना, उसको एकदम सीधा सीधा रखना है। जैसे देख सकते हैं इस पिस्टन को हम टाइट करेंगे तो उसको हमें क्या करना है, उसको उंगली में सीधा पकड़ के रखना है और पिस्टन को इस प्रकार से टाइट करना है, ठीक है। अब उसके बाद में जैसा पिस्टन टाइट हो जाता है दोस्तों, तो उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तो देख सकते हैं जो ये सेंटर लॉक हमने जो अंदर डाला था पिस्टन के अंदर, वो एकदम सेंटर टू सेंटर आ गया है पिस्टन के। तो इस प्रकार से आपको इस सेंटर लॉक को फिटिंग करना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों इस जो पिस्टन है, मतलब इसी में चेकनट होता है, तो इस चेकनट को अच्छी फुल तरह से टाइट कर लेना है। और टाइट करने के बाद दोस्तों हमें क्या करना है, एक एलंकी, जो बड़ा एलंकी है, इस बड़े एलंकी को पिस्टन के होल होता है उसमें हमें लॉक करना है। तो देख सकते हैं ये रहा होल, और इसमें हम इसको अच्छे से टाइट कर लेंगे और इस पिस्टन को हम मतलब इस चकनट को हम लॉक कर देंगे, ठीक है। तो ये हो गया सारा कुछ कंप्लीट, ठीक है। उसके बाद में हम चलिए पिस्टन का सील वगैरह डालेंगे। तो सबसे पहले तो हम फटाफट चलिए पिस्टन को लॉक कर लेते हैं एलन की बोल्ट से, ठीक है। दोस्तों कभी भी जब कोई स्विंग सिलेंडर को ओपन करता है ना, तो काफ़ी सारे लोग जो है यहीं पे कंफ्यूज होते हैं। दरअसल क्या है, जो सपोर्ट रिंग होता है, सपोर्ट सील होता है, उस सपोर्ट सील को जब निकालते हैं उसके बाद में क्या है, हमें वो लॉक मिलता है। बट दोस्तों कई लोग ऐसे हैं जो सपोर्ट रिंग को निकालते ही नहीं और चेकनेट खोलने को स्टार्ट हो जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो रॉड का थ्रेड है और चेकनेट का थ्रेड दोनों स्लिप हो जाता है। तो चलिए हम जो मेन पिस्टन का जो मेन सील है उसका ओरिंग हमने फिट कर दिया है एकदम सेंटर में, और जस्ट उसी के ऊपर हमारा जो मेन सील है वो फिटिंग होगा जो पिस्टन का है। तो मेन सील फिटिंग करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, मेन सील के ऊपर एक रस्सी फंसाना है और रस्सी फंसाने के बाद में आपको उसको धीरे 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 राउंड में घुमाते जाना है, ठीक है। राउंड में जैसे जैसे घुमाते जाओगे दोस्तों तो एकदम आसानी से जो ये मेन सील है ये फिटिंग हो जाएगा। दोस्तों ये मेन सील जो है बहुत हार्ड होता है और टाइट होता है, एक बार फैल गया तो ये जल्दी से प्रेस नहीं होता है और प्रेस रहता है तो जल्दी से फैलता नहीं है। तो देख सकते हैं हमने इसको इस प्रकार से ओरिंग के ऊपर मेन सील को फिट कर दिया है। उसके बाद में ये सपोर्ट सील, तो सपोर्ट सील जो है ये दरअसल क्या है, पिस्टन जो है इसको सेंटर रखने का काम करता है और मेन वाला जो है ये मेन सील ये प्रेशर कंट्रोल करने का काम करता है, ठीक है, प्रेशर को आगे पीछे नहीं होने देता, ठीक है। तो देख सकते हैं, और जब भी आप सपोर्ट सील को फिटिंग करेंगे तो एक कट लेफ्ट में और एक कट राइट में, मतलब दोनों अपोजिट में होना चाहिए, ठीक है। तो देख सकते हैं ये फाइनल हो चुका है। अब दोस्तों हमें इसमें ऑयल और हल्का हल्का ग्रीस लगा देना है ताकि जब हम ट्यूब में फिटिंग करें तो एकदम आसानी से ट्यूब में फिटिंग हो जाए। तो देख सकते हैं ये रहा ट्यूब, और ट्यूब में भी हमने थोड़ा सा ग्रीस या ऑयल लगा दिया है। और उसके बाद दोस्तों इस प्रकार से आपको ट्यूब में पिस्टन रॉड को फिटिंग करना है। तो देख सकते हैं एकदम सीधा सीधा रखना है और एकदम आसानी से एकदम बिल्कुल फिटिंग हो जाता है। तो दोस्तों इसी प्रकार से आपको जब भी स्विंग सिलेंडर ओपन करते हैं तो आप इसी प्रकार से आपको इस सिलेंडर को फिटिंग करना है, ठीक है। तो चलिए इस ट्यूब में थ्रेड होता है और हेड एंड कवर के ऊपर भी थ्रेड होता है। तो चलिए हम इसको फटाफट खड़ा कर लेते हैं और खड़ा करने के बाद दोस्तों इसको हाथ से घुमा घुमा कर अच्छे से टाइट कर लेते हैं, ठीक है। और जैसे ही दोस्तों ये पूरा टाइट हो जाएगा उसके बाद में हमको क्या है, इसमें रॉड और जो पाइप रिंच लगाकर इसको अच्छे से टाइट करना होगा। और टाइट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, एक एलन की मैंने आपको अपने हाथों पे दिखाया था, उस छोटी जो एलन की है उस छोटी एलन की को हेड एंड कवर के ऊपर टाइट करके इस ट्यूब को लॉक करना होगा, देख सकते हैं इस जगह पे, ठीक है। तो इसको हम अच्छी तरह से पहले टाइट कर लेते हैं और टाइट करने के बाद दोस्तों ये एलन की का एलन की लगाकर हम इसको अच्छे से टाइट कर लेंगे। तो फाइनली दोस्तों हमने JCB 3DX का KPC swing cylinder का सील किट चेंज करके आप लोगों को दिखाया। तो दोस्तों आप लोग बताएं कि यह वीडियो कैसा लगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो वीडियो को एक लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना। हम फिर किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय दोस्तों।